Hello friends, welcome back to my channel in Dixit family vlogs. तो मैं आ गई हूँ अपने दादी बाबा के घर। देखिए गांव का लोग कितना सुंदर होता है। मैंने कुछ पिक्स ली हैं छत से। देखिए पीछे का व्यू कितना प्यारा आ रहा है। आइए आपको दिखाते हैं कुछ कटहल और आम के पेड़ों की फ़ोटो, जो कि हमारे ही बाग के हैं। तो आप लोगों को बाग घुमाने से पहले कर लेते हैं थोड़ा नाश्ता, जो कि मेरी चाची ने बनाया है। फिर चलते हैं हम लोग बाग घूमने। हमारे बाबा के वहाँ आम के और कटहल के बहुत बड़े बड़े बाग हैं। आइए आपको दिखाते हैं। देखिए कितने सारे आम लगे हुए हैं एक एक पेड़ में। क्या आप लोगों ने भी रियल लाइफ में आमों को पेड़ पे लटका हुआ देखा है? क्योंकि शहर में ये देख थोड़ा मुश्किल होता है। गांव का जीवन बहुत ही सादा होता है, लेकिन शहर की भीड़ भाड़ की अपेक्षा शांत होता है। आज भी गांव के लोग शहर वालों से ज़्यादा स्वस्थ होते हैं, क्योंकि यहाँ पर इतना पोल्यूशन नहीं है और यहाँ का वातावरण बहुत ही शुद्ध होता है। आपने आम का बाग तो देख लिया, अब आगे कटहल का बाग आने वाला है। प्लीज़ कमेंट मी कि किसका किसका घर गांव में है। ये देखिए कितने बड़े बड़े कटहल हैं जो कि एक ही पेड़ में लगे हुए हैं, जो देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। हमारे यहाँ कटहल की बहुत सारी डिशेस बनती हैं, जैसे कि अचार, उसकी सब्जी, उसकी पकौड़ी। क्या आपके यहाँ भी ये सब बनता है? ये देखिए मैं आपको कटहल थोड़ा पास से दिखा रही हूँ। बाग घूमने मैं, मेरी बुआ और मेरे कुछ कज़न सिस्टर्स और ब्रदर्स गए थे, क्योंकि बाग में अकेले जाना हम बच्चों को अलाउ नहीं है। आप लोग भी अकेले मत जाइएगा, किसी बड़े के साथ ही जाइएगा। हम लोगों ने बाग से कुछ कटहल और कच्चे आम तोड़े। अब चलते हैं घर की ओर, क्योंकि अभी शाम होने वाली है। जो कच्चे आम हम लोग तोड़ के लाए थे उनमें से कुछ हम लोगों ने छील के नमक और मिर्च के साथ खाए और कुछ का अचार रखा गया जो देखने में बहुत यम्मी लग रहा है। ये हमारे घर का शैतान, ये मैं और मेरी बुआ। तो इसी के साथ आज का व्लॉग एंड होता है। आई होप आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। Please like and subscribe to my channel. Thank you, bye bye, love you.